Hi guys, welcome back to my channel. दोस्तों, स्किन पे अगर कोई ग्लो नहीं है, कोई चमक नहीं है, स्किन हमेशा डल एंड ड्राई फील करती है, दाग धब्बे हैं, पिगमेंटेशन है, झाइयाँ हैं, रिंकल्स हैं, लाइंस हैं, तो वो किसी को भी पसंद नहीं आता है। हर कोई चाहता है कि उसकी स्किन सॉफ्ट एंड सपल रहे, निखरी निखरी सी टैन फ्री ग्लोइंग स्किन रहे, बट इतना टाइम नहीं होता है कि डेली का डेली हम कोई फेस पैक लगा के बैठें या फिर फेशियल करें। इसलिए दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही बढ़िया सा Homemade Face Wash जो आप बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं वन मंथ के लिए। Homemade Face Wash से आपकी स्किन होगी टाइट, youthful and glowing. Market वाले केमिकल फेस वॉशेस तो आप भूल जाने वाले हैं और इसके बाद आपको कोई फेस पैक, कोई फेशियल की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की बढ़िया सी वीडियो। हम बना रहे हैं DIY Face Wash powder. इसके लिए आपको चाहिए एक क्लीन एयर टाइट कंटेनर। सबसे पहला इंग्रेडिएंट है बेसन यानी कि ग्राम फ्लावर। तीन चम्मच के अराउंड हम बेसन लेंगे। ये ऑल स्किन टाइप्स है, बस आपको यही रेशियो फॉलो करना है जो मैं कर रही हूँ। सारे स्किन टाइप वाले इसको यूज़ कर सकते हैं। तीन चम्मच हमारा बेसन हो गया और बेसन हम सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में लेंगे। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है हमारा मुल्तानी मिट्टी यानी कि फुलर्स अर्थ, दो चम्मच। और सेम स्पून से ही मैं मेजर करूँगी सारी चीज़ें। उसके बाद आएगा हमारा राइस फ्लावर यानी कि चावल का आटा। एक चम्मच लेंगे हम चावल का आटा। और हमारा नेक्स्ट एंड लास्ट इंग्रेडिएंट है रोज़ पाउडर। अगर आपके पास रोज़ पाउडर नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। हिबिस्कस का पाउडर है यानी गुड़हल के फूल का पाउडर है तो वो भी डाल सकते हैं। और अगर आपके पास चंदन पाउडर है यानी कि सैंडलवुड पाउडर, तो वो भी आप आधा स्पून या एक स्पून डाल सकते हैं। एक बार इन सारे पाउडर्स को अच्छे से मिक्स कर लें। मेक श्योर करें कोई लम्स नहीं हो, बिल्कुल स्मूथ सा हमारा पाउडर होना चाहिए, फाइन सा पाउडर। और इसे आपको एयर टाइट जार में ही स्टोर करना है। कोई मॉइस्चर अगर इसमें आएगा तो ख़राब हो जाएगा या गीला सा हो जाएगा, वो हमें नहीं चाहिए। इसे आप स्टोर करके रख सकते हैं वन मंथ के लिए और वन मंथ के बाद दोबारा से बना लें। एयर टाइट कंटेनर में रखें, लिड लगा के। इस तरह से चाहें तो अपने वॉशरूम में रखें या फिर किचन में रखें, कहीं भी स्टोर कर सकते हैं। और जब आपको इसे यूज़ करना हो तो एक चम्मच के बराबर आप निकाल के एक से दो चम्मच एक दूसरे कंटेनर में बोल में निकाल के आप यूज़ कर सकते हैं, जिस तरह से मैं आपको दिखा रही हूँ। एक दूसरा क्लीन कंटेनर लीजिए या बोल लीजिए और उसमें एक चम्मच इस पाउडर का डाल लीजिए। जब भी आप नहाने जाते हैं डेली या फेस वॉश करते हैं तो एक चम्मच पाउडर ले लीजिए, इसमें आप रोज़ वाटर मिक्स कर लीजिए। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप इसमें रॉ मिल्क या फिर मिल्क मिक्स कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो इसमें आप दही मिक्स कर सकते हैं यानी कि कर्ड। और नॉर्मल है, आप चाहते हैं कि रोज़ वाटर यूज़ करना है तो रोज़ वाटर यूज़ कर सकते हैं। जो भी चीज़ें मिक्स करनी है वो आपकी चॉइस की होनी चाहिए, बट कंसिस्टेंसी इसकी थोड़ी सी गीली होनी चाहिए, लिक्विड ही होनी चाहिए। ये देखिए, पैक की तरह नहीं होना चाहिए कि थोड़ा ड्राई ड्राई सा, ऐसा नहीं होना चाहिए, लिक्विड कंसिस्टेंसी में होना चाहिए।
और इसको लगाने का तरीका, यूज़ करने का तरीका भी बहुत सिंपल है। आपको जैसे फेस वॉश आप यूज़ करते हैं बिल्कुल वैसे ही यूज़ करना है। इसीलिए मैंने कहा कि इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी पतली होनी चाहिए, लिक्विड की तरह होना चाहिए, बहुत ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए। और जिस तरह से आप फेस वॉश करते हैं बस सर्कुलर मोशन में मसाज करिए। बट इसे अगर आप 5 से 7 मिनट मसाज करेंगे तो आपको बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। बहुत ही जेंटली हल्के हाथों से 5 टू 7 मिनट्स डेली आपको मसाज करना है एज अ फेस वॉश। और आप देखेंगे आपकी स्किन बिल्कुल चमक उठेगी, बिल्कुल फ्लॉलेस, क्लियर, स्पॉटलेस लगने वाली है। कोई फेशियल की, कोई फेस पैक की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों इसके इंग्रेडिएंट्स में मैंने मिलाया है बेसन यानी कि ग्राम फ्लावर, मुल्तानी मिट्टी, रोज़ पाउडर। जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं वो सारे हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छे होते हैं। सारे स्किन टाइप्स को ध्यान में रखते हुए मैंने इसकी क्वांटिटी को, कॉम्बिनेशन को तैयार किया है। तो आप सेम क्वांटिटी में इसे बनाइएगा, सेम मेजरमेंट लीजिएगा। साथ में मैंने मिलाया है 1 चम्मच राइस फ्लावर यानी कि चावल का आटा, जो बहुत ही अच्छा एक्सफोलिएशन करता है, आपकी डेड स्किन को निकालता है, ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स, जितनी भी ऐसे स्किन इश्यूज़ हैं वो सारी क्योर करता है। तो बहुत ही बढ़िया सा आपका डेली फेस वॉश पाउडर है ये। अगर आप इसको लिक्विड फॉर्म में स्टोर करेंगे तो जल्दी ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। ड्राई फॉर्म में स्टोर करिए, चाहे तो अपने वॉशरूम में या कहीं भी, और आराम से इसे डेली यूज़ करिए। घर के सारे फैमिली मेम्बर्स यानी कि मेल भी इसका यूज़ कर सकते हैं, मेल फीमेल कोई भी इसका यूज़ कर सकता है। और अपनी स्किन को घर बैठे चमकाइए बिना किसी फेशियल के, फेस पैक के। 5-7 मिनट के बाद अपने फेस को ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए, सॉफ्ट टॉवल से पैड ड्राई कर लीजिए। आपको लगा के इसे छोड़ना नहीं है, 5 मिनट मैक्सिमम मसाज कर लीजिए, बस एनफ होता है। स्किन में डिफरेंस आप देख सकते हैं दोस्तों, स्किन कितनी ज़्यादा ग्लो करने लगी है। देखिए चीक बोन्स पे एक शाइन आ जाता है, फोरहेड पे, चीक बोन्स पे इमीडिएट रिजल्ट आपको मिलता है इसका। देखिए, और स्किन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट एंड सपल हो जाती है। आपको ऐसा भी फील नहीं होता कि आपको किसी मॉइस्चराइज़र की, किसी क्रीम की ज़रूरत है। जब आप इसका डेली यूज़ करेंगे तो अपनी स्किन में डिफरेंस आप खुद देखेंगे, दाग धब्बे, पिगमेंटेशन सब कुछ बिल्कुल गायब हो जाएगा। तो उम्मीद है दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई है। इसे बनाकर यूज़ ज़रूर करिएगा। वीडियो का रिटर्न अपडेट मैं फर्स्ट कमेंट में दे दूंगी, आप जाके डिटेल में सब कुछ पढ़ सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं। पसंद आई है वीडियो तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then take care and bye bye.